नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आज मैं आप लोगों के लिए paneer dhaniya का एक रेसिपी लेके आया हूँ और अगर आप लोग इसे घर पे बनाएंगे तो बाहर खाना आप लोग छोड़ देंगे, क्योंकि ये इतना टेस्टी बनता है और इतना कम खर्चे पे बन जाएगा कि बाहर जाने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो इसलिए पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर सबसे पहले मैं कढ़ाई के अंदर ले रहा हूँ चार बड़ा चम्मच सफ़ेद तेल। तेल गर्म होते ही उसमें दे रहा हूँ दो प्याज छोटे-छोटे कटे हुए और इसे मीडियम हीट पर मैं फ्राई करूँगा। साथ में मैं इसके अंदर दूंगा दो से तीन कटा हुआ हरी मिर्च। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी दे सकते हैं। इसे भी मीडियम हीट में फ्राई कीजिए और इसके बीच में मैं दे रहा हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ में इसको भी फ्राई कीजिए। जैसे ही प्याज का कलर हल्का सा एक लाल आ जाए तो बस उसी समय इसके अंदर दीजिए एक बड़ा टमाटर छोटा कटा हुआ और इसे हमें फ्राई करना है। अब मसाले के लिए इसमें दे रहा हूँ एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच kitchen King masala और साथ में नमक स्वाद अनुसार। और अगर यहाँ पे आप लोगों को लगे कि जो मसाले हैं वो कढ़ाई में लग जा रहा है तो इसमें दीजिए थोड़ा सा पानी और उसके बाद फ्राई कीजिए। ये लगेगा भी नहीं, जलेगा भी नहीं। और इसे तब तक हमें फ्राई करना है जब तक टमाटर एकदम सॉफ्ट ना बन जाए। जैसे ही देखें कि टमाटर सॉफ्ट हो गया है तो गैस ऑफ कर दीजिए और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए और चले जाइए नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप में मैं ले रहा हूँ इसमें धनिया। एक मिक्सर ग्राइंडर जार लिया हूँ, 100 ग्राम धनिया, एकदम फ्रेश धनिया, और साथ में जो मसाले हम लोगों ने भून के रखा था ठंडा हो चुका है वो भी इसके अंदर दे रहा हूँ। और इसे अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में हमें अच्छे से पेस्ट बना लेना है। तो ग्राइंड करके मैंने यहाँ पे बना लिया एक फाइन सा पेस्ट। आहा, क्या खुशबू है और क्या कलर है। अब उसी कढ़ाई में मैं दोबारा दे रहा हूँ तीन से चार बड़ा चम्मच सफ़ेद तेल और इस तरह फैला के दीजिएगा। अब उसके अंदर दे रहा हूँ कुछ तेज़पत्ता और सूखी हुई लाल मिर्च। हल्का इसे गरम तेल में फ्राई कर लीजिए और जो पेस्ट हम लोगों ने ग्राइंड करके रखा था ना वो पूरा इसके अंदर हमें देना है और इसे मीडियम हीट पर ही हमें फ्राई करना है। बस इसे जैसे ही फ्राई करने के कुछ देर बाद अगर आप देखते हैं इसका कलर ऐसा आ जाए, थोड़ा सा ये ग्रेवी थिक सा लग रहा है, तो ठीक उसी समय देना है इसके अंदर विस्क किया हुआ एक कप भर के खट्टा दही और इसे हमें इसके साथ अच्छे से मिला लेना है और इसे कुक करना है। और जब देखिए इसमें से इस तरह तेल निकल आए, इसमें एकदम सही वक्त है पनीर ऐड करने का। तो 300 ग्राम पनीर है, किसी भी शेप में आप दीजिए। और मैं यहाँ पर कच्चा पनीर, माना पनीर को मैंने यहाँ पे फ्राई नहीं किया है, कच्चा पनीर इसमें दिया है। और ये मैंने क्यों कच्चा दिया बिना फ्राई किया हुआ, तो ये वीडियो के अंत में मैं ज़रूर आप लोगों को दिखाऊंगा भी और बताऊंगा भी, तो अंत तक ज़रूर देखिएगा।
और उसके साथ दीजिए एक कप पानी। हल्के हाथों से मिक्स कीजिए। इसमें दीजिए स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि मैंने पानी ऐड किया है, और हल्के हाथों से ताकि पनीर टूट ना जाए। और इसलिए मैंने पहले मसाले को अच्छे से भून लिया था, उसके बाद पनीर ऐड किया है। ढक्कन से ढक दीजिए और 10 मिनट इसे लो हीट में पकाइए। बस 10 मिनट हो चुका है, ढक्कन हटा रहा हूँ। देखिए ये ग्रेवी कितना लाजवाब लग रहा है और पनीर भी बिल्कुल अच्छे से कुक हो गया है। और बस इसमें थोड़ा सा टच देना है, थोड़ा सा इसमें दीजिए garam masala powder और धनिया। आहा, मिक्स कीजिए और गर्मा गर्म आप रोटी पराठे किसी के साथ भी एंजॉय कीजिए। और मैंने बताया था ना, पनीर मैंने बिना फ्राई का क्यों दिया वो मैं आप लोगों को अंत में बताऊंगा। तो देखिए बिना फ्राई किया हुआ पनीर बहुत सॉफ्ट होता है। फ्राई कीजिएगा तो उसका सॉफ्टनेस थोड़ा बहुत तो सेक्रीफाइस होता ही है। और अगर आपको बिल्कुल इसी तरह सॉफ्ट खाना है तो बिना फ्राई का पनीर दीजिएगा। और मेरे चैनल को जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, जय हिंद।